ओम शांति। आज आपका एक सौ ग्यारहवें दिन का ईश्वरीय वरदान, और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें शक्तियां कैसे धारण करनी है और वो कौन सा ज्ञान है जिसको अगर हम मनन चिंतन में हर दिन मेडिटेशन में अगर लाएं तो हमारे अंदर वो सारी शक्तियां भरती जाएंगी। तो परमात्मा पिता हमें उन यादों में लेके जाते हैं, हमारे पूर्व जन्मों की यादें, जिसके द्वारा हमारे अभी के जो संकल्प हैं वो शक्तिशाली हो जाते हैं। तो आइए देखें आज परमात्मा पिता कहते क्या है इस वरदान में। बाबा कहते हैं मनन शक्ति द्वारा मनन करना, परमात्मा का आध्यात्मिक ज्ञान शक्ति द्वारा शक्तिशाली बन, विघ्नों को के फोर्स को समाप्त करने वाले, जो भी विघ्न आते हैं उसके फोर्स को समाप्त करने वाले सर्व आकर्षण मूर्त भवा। हमें विघ्न किस चीज से आते हैं? जब भी हमारे मन में किसी किसी भी चीज का लालच या किसी भी चीज का लोभ या किसी से घृणा या किसी से नफरत होती है या किसी से ईर्ष्या आती है, तो हमारे अंदर हम उसी चीज़ों में लिप्त हो जाते हैं और हमारे वो विघ्न बन जाते हैं आगे बढ़ने से। तो हम आगे कब बढ़ पाएंगे? जब हम इन सारी कमजोरियों के अपने जीवन में हटाते जाएंगे। तो उसका एक राज परमपिता परमात्मा हमें समझाते हैं, तो इसको विस्तार में अब हम देखेंगे। बाबा कहते हैं वर्तमान समय, जो वर्तमान का जो समय है, मनन शक्ति द्वारा आत्मा में सर्व शक्तियां भरने की आवश्यकता है। कलयुग के समय में हमारे कौन कौन से विघ्न आते हैं? कोई हमें अच्छा बुरा कह देता है, किसी के पास में ज़्यादा तरक्की होती है, हमसे ज़्यादा कोई तरक्की में चले जाता है, चाहे वो धन की हो, चाहे वो प्राप्तियों की हो, पोस्ट पोजीशन की हो, आगे बढ़ जाती है वो आत्मा हमसे ज़्यादा। या अगर किसी स्टूडेंट के लिए हो, उसके मार्क्स बड़े अच्छे आ जाते हैं, हमसे ज़्यादा अच्छे आ जाते हैं, बेटर करते हैं। या किसी के माता पिता की उनके बच्चों से बहुत एक्सपेक्टेशन होती है, लेकिन बच्चे उस एक्सपेक्टेशन पे खरे नहीं उतरते हैं, तो उसमें उनको क्रोध आना। या कोई भी प्रकार की आप चीज़ देखें अपने जीवन में, चाहे आपका शरीर ही हो, आपका शरीर स्वस्थ नहीं है और साथ ही संबंधियों का शरीर स्वस्थ है, तो परमपिता परमात्मा इन सारी चीज़ों का हमें एक राज, एक तोड़ देते, निचोड़ देते हैं। है तो अनेक निचोड़ और तोड़, लेकिन हम आज कुछ ऐसे जोड़ और तोड़ की बात करेंगे ताकि हम जोड़ें अपने मन को परमात्मा से और तोड़ें इन अपने विघ्नों को अपने जीवन से। तो आगे बढ़े, आगे कहते हैं परमात्मा, इसके लिए अंतर्मुखी बन हर पॉइंट्स पर मनन करो। जो भी परमात्मा ने पॉइंट्स दी हैं, जैसे कि परमात्मा ने हमें पूरे सृष्टि चक्र का राज बता दिया है कि हम आत्माओं ने कितने जन्म लिए और कैसे कैसे जन्म लिए, हमने क्या क्या रोल निभाए। अगर आप आज एक इंजीनियर या डॉक्टर हैं या लॉयर हैं या हाउसवाइफ है या हस्बैंड हैं या आर्म फोर्सेस में हैं, आप जो भी कार्य कर रहे हैं या I T professional है, कुछ भी हैं अगर आप आज, परमात्मा कहते हैं कि ये तो तुम्हारे इस जन्म का है राज, लेकिन पिछले जन्मों में तुम हर प्रकार के रोल में रह चुके हो, तुमने हर प्रकार का रोल अदा किया है। जैसे एक एक्टर कभी कोई रोल में, कभी कुछ रोल में, कभी बावर्ची बन जाता है, कभी हीरो बन जाता है, कभी मैकेनिक बन जाता है, कभी कुछ भी बन जाता है। तो परमात्मा कहते हैं हम आत्माओं ने कई रोल निभाए हुए हैं। अगर आपको ये पता चल जाए और अगर आपको ये पता चल जाए कि आप कई जन्मों पहले इस दुनिया में बहुत धनी थे, अगर आप आज गरीब हैं, किसी प्रकार से आपको किसी से ईर्ष्या होती है, घृणा होती है, नफरत होती है, अमीर लोगों को देख करके आपको ईर्ष्या होती है, तो अगर आपको परमात्मा बताएं कि आप पिछले जन्मों में ऐसे ऐसे थे, आप ऐसे घरों में रहते थे, इतना धन दौलत था आपके पास में, तो क्या आपको वो यादगार आने के बाद में फिर भी ईर्ष्या होगी, घृणा होगी, नफरत होगी, या किसी लोभी व्यक्ति को देख करके घृणा करेंगे आप, या किसी धनी को देख करके आप उसको नीचा मानेंगे? तो ये सारे राज हमें सारे खोलते जाते हैं जो कि हम मेडिटेशन के द्वारा और अपने आत्मिक गहन अध्ययन के द्वारा प्राप्त करते हैं। फिर कहते हैं इसके लिए अंतर्मुखी बनना जरूरी है। हर पॉइंट पर मनन करो तो मक्खन निकलेगा। देखा जाए तो परमात्मा को हम कहते हैं परमात्मा दूध जैसे पवित्र ज्ञान नदी बता बहाते हैं। तो दूध रूपी ज्ञान रूपी पवित्र नदी कौन सी है? ये ज्ञान, जिसके द्वारा हम इस दूध को जब हम अच्छे से इसको ग्रहण करते हैं और इसके बारे में सोचते हैं तो वो अंदर ही अंदर मक्खन जैसा बलवान बन जाता है। मक्खन मतलब कि अगर आपके अंदर कोई ज्ञान मिले आपको जिससे कि आप अपने संकल्पों को रोक पाए, नेगेटिव की तरफ जाने से, अपवित्र की तरफ जाने से, घृणा की तरफ जाने से, नफरत की तरफ जाने से, ईर्ष्या की तरफ जाने से, तो आपको ये पता चलेगा कि आपका जो संकल्प को रोकने की जो शक्ति है वो बढ़ रही है। और आज इंसान को सबसे बड़ी प्रॉब्लम डिप्रेशन की है, छोटी छोटी चीज़ों में रूठ जाना, छोटी छोटी चीज़ों में घबराहट होना। तो परमात्मा कहते हैं मेरे ज्ञान के द्वारा तुम्हारे अंदर फुल स्टॉप लगाने की शक्ति आएगी। फुल स्टॉप किसको? संकल्पों को। तो परमात्मा ने ब्रह्मा कुमारीज में हमें ये राज बताया अपने पिछले जन्मों का और इस ड्रामा का राज बताया। वो त्रिकालदर्शी है, तीनों कालों को जानने वाले, उनको त्रिमूर्ति कहते हैं, त्रिकालदर्शी कहते हैं, त्रिलोकीनाथ कहते हैं। तो परमात्मा ने जब आपको तीनों कालों का राज बता दिया कि भविष्य में होने क्या वाला है, जैसे कि ये कोविड महामारी जो आई है, जैसे कि आगे जाकर के अगर बहुत जो कुछ भी होने वाला है उसके बारे में अगर आपको पता चल जाए तो क्या आप घबराएंगे, क्या आप रोएंगे, क्या आप पीड़ा में होंगे? नहीं, क्योंकि आपको टेस्ट पेपर के बारे में पहले ही पता चल गया है। तो उसका मनन करने से, उसमें मगन रहने से, नथिंग न्यू का राज, नथिंग न्यू, कोई नई बात नहीं मेरे लिए। ये राज जब आपको मिल जाते हैं तो आपके अंदर शक्ति आती है। लेकिन उसके लिए त्रिकालदर्शी परमपिता परमात्मा से ये ज्ञान जानना जरूरी है। त्रिकाल को तो आप पहचाने ही हो गए होंगे, आपका भूतकाल, आपने क्या जन्म लिए हैं पिछले जन्मों में, कैसे कैसे महलों में, कहाँ कहाँ आप दुनिया में कहाँ राजा, कहीं पर आप पुजारी बने, कहीं भी आप डॉक्टर बने, कभी आप इंजीनियर बने, कभी आप जो भी बने। लगता है होगा ना आपको भी कभी कभी कि शायद मैं ये बन जाता या बन जाती। आप सोचें तो आप वो बन चुके हैं किसी जन्म में, इसलिए आपको उस चीज़ से आकर्षण होता है। ये राज सब परमात्मा हमें बताते हैं। तो बाबा कहते हैं इनको जानने से आपका मन स्थिर हो जाता है, बुद्धि स्थिर हो जाती है, शक्ति बनती है, मक्खन जैसे शक्ति मिलती है आत्मा को, और शक्तिशाली बन जाएंगे। ऐसी शक्तिशाली आत्माएं अतीन्द्रिय सुख की प्राप्ति का अनुभव करती हैं। इन इंद्रियों के बिना का सुख जो है, मन का सुख, वो है अतीन्द्रिय सुख प्राप्ति करती हैं। उन्हें अल्पकाल की कोई भी वस्तु, अल्पकाल मतलब थोड़े समय के लिए जो आकर्षण होता है ना चीजों से, वस्तुओं से, व्यक्तियों से, अल्पकाल की कोई भी वस्तु अपने तरफ आकर्षित नहीं कर सकती। उन्हें ये चाहिए वो चाहिए नहीं। आपको परमात्मा ने बता दिया पिछले जन्म में आपके पास सब कुछ था, आप साहूकार थे, आप बहुत ही अमीर थे, तो आपको इस जन्म में फिर क्या चाहिए? और आपको पता चल गया कि भविष्य में कितना समय रह गया इस दुनिया का, तो आपको फिर भी सारी इच्छाएं ऑटोमेटिकली कम होती जाएंगी। लेकिन उसके लिए मगन रहना है किसमें? मनन शक्ति में। अगर आप भूल जाएं अपने पिछले जन्मों के बारे में, अगर आप भविष्य के बारे में भूल जाएं, तो वर्तमान में आपको ईर्ष्या होगी, लोगों को देख करके घृणा होगी, नफरत होगी और सारी नेगेटिविटी आपके पास आ जाएगी। तो इसलिए परमात्मा हमें मुरली में जो भी हर दिन याद दिलाते हैं, जो कि मधुर मुरली मतलब मधुर स्वीट प्यारा ज्ञान का राज, इसलिए वो मुरली जैसे सुनता है, एक फ्लूट जैसे। तो परमात्मा कहते हैं उनकी मगन अवस्था द्वारा जो रूहानियत की शक्तिशाली स्थिति बनती है, वो जिस्मानी बातों में, वर्ल्डली बातों में, दुनियावी बातों में, जिस्म की इच्छाओं की बातों में, खान पान की बातों में ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते। स्थिति बनती है, उससे विघ्नों को के फोर्स को समाप्त कर लेते हैं। तो अपनी मगन अवस्था द्वारा जो रूहानियत की शक्तिशाली स्थिति बनती है, उससे विघ्नों का फोर्स समाप्त हो जाता है, ऑटोमेटिकली हो जाता है, कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ती। लेकिन इसके लिए आपको सेवन डेज का कोर्स करना, सात दिन में अपनी कहानी, अपने पिछले जन्मों की कहानी, इस पूरी जगत की कहानी, इस जगत के सीक्रेट्स क्या हैं, भविष्य में क्या होने वाला है, सब जानना बहुत ज़रूरी है, तभी मन शक्तिशाली होगा। तो इसी के साथ में आज आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें। ओम शांति।